आप सभी का स्वागत है ई aisp education में। सिद्धार्थ विश्वविद्यालय से संबंधित कॉलेज में पढ़ाई करने वाले जितने भी छात्र छात्राएं B A, B S C, B com, B B A, B C, जितने भी फ़र्स्ट ईयर स्टूडेंट हैं जो कि फर्स्ट टाइम फर्स्ट जो सेमेस्टर का एग्जाम है वो न्यू एजुकेशन पॉलिसी के तहत आप लोग अपने एग्जाम को देने जा रहे हैं। और साथ ही आप लोग के एडमिट कार्ड, टाइम टेबल और आप लोग की एग्जाम टिप्स को लेकर भी सारी बातें करेंगे कि आप लोग को कौन कौन सी बातें अपने एग्जाम में बिल्कुल ख्याल रखना है, क्योंकि फर्स्ट टाइम आप लोग यूजी के जो पेपर हैं, जो यूनिवर्सिटीज़ के पेपर हैं वो आप लोग देने जा रहे हैं, तो कुछ बातों का आप लोग को ख्याल रखना होगा। सबसे पहले अगर आप लोग के टाइम टेबल को लेकर बातें कर ली जाएँ तो अभी तक आप लोग के जो टाइम टेबल है तो अभी तक तो आप लोग के लिए दो तीन टाइम टेबल जो है वो जारी हो चुका है। आप लोग के लिए इससे पहले जो टाइम टेबल आया उसके बाद से एक संशोधित टाइम टेबल जारी किया गया और फिर ये जो टाइम टेबल है जो कि पंद्रह मार्च को जारी किया गया और ये आप लोग के लिए एक लेटेस्ट टाइम टेबल जारी किया गया। तो अगर आप लोगों ने इस टाइम टेबल को डाउनलोड नहीं किया होगा तो आप लोग इस टाइम टेबल को डाउनलोड कर लीजिएगा। आपके जो पेपर हैं वो तीन घंटे के करवाए जाएंगे। बीए फ़र्स्ट ईयर का जो पेपर होगा जो कि एस्टर्न हिस्ट्री है छब्बीस मार्च से स्टार्ट हो जाएगा और यहाँ पे सबसे पहले मेजर सब्जेक्ट के पेपर करवा लिए जाएंगे और जब मेजर सब्जेक्ट के पेपर खत्म हो जाएंगे उसके बाद से माइनर सब्जेक्ट के जो पेपर हैं वो करवाए जाएंगे। और यहाँ पे आपके मेजर सब्जेक्ट और माइनर सब्जेक्ट को लेकर कोई भी कन्फ्यूजन नहीं रखना है। आपके जो मेजर सब्जेक्ट होंगे वो आपके सब्जेक्टिव करवाए जाएंगे, माइनर सब्जेक्ट के पेपर ऑब्जेक्टिव होंगे। तो ये वाले आप लोग टाइम टेबल डाउनलोड कर लीजिए, जहाँ से भी आप लोग कंफर्टेबल हो, चाहे वो ऑफिशियल वेबसाइट से डाउनलोड कीजिए या फिर टेलीग्राम से डाउनलोड कीजिए। तो अगर आप लोगों ने डाउनलोड नहीं किया होगा तो आप लोग इस टाइम टेबल को डाउनलोड कर लीजिए। इसके बाद से अगर आप लोग का एडमिट कार्ड को लेकर बातें की जाए, उसके बाद से एग्जाम टिप्स को लेकर बातें करेंगे तो आपके जो एडमिट कार्ड होंगे वो आपकी कॉलेज यूनिवर्सिटी की ओर से वितरण करवा दिए जाएंगे। आपको अपनी कॉलेज यूनिवर्सिटी में संपर्क कर लेना है। आपके जो एडमिट कार्ड होते हैं उस पर प्रिंसिपल के साइन होते हैं, मोहर होते हैं, तो उस तरीके से जो एडमिट कार्ड होगा वो आपके कॉलेज यूनिवर्सिटी की ओर से डिस्ट्रीब्यूट कर दिया जाएगा। तो आप अपनी कॉलेज यूनिवर्सिटी में संपर्क कर लीजिए इसके और आप लोग की परीक्षा को सफलतापूर्वक करवा लिया जाए। इसको लेकर चौबीस मार्च को बैठक भी करवाई जाएगी कुलपति जी की ओर से। जितने भी महाविद्यालय हैं सभी महाविद्यालय के प्राचार्यों को बुलाया गया चौबीस मार्च को एक बजे से यूनिवर्सिटी में मीटिंग करके। तो ये तो सारी बातें रहीं आप लोग एडमिट कार्ड को लेके, टाइम टेबल को लेके, मीटिंग को लेके। अब कुछ बातों का ख्याल आप लोग को रखना है एग्जाम से पहले और एग्जाम के दिन, ताकि आप लोग एग्जाम के टाइम पे किसी भी तरह की कोई भी गलती ना करें। सबसे पहले तो आप लोग को अपने सिलेबस के अकॉर्डिंग पढ़ाई करना है, सिलेबस के बाहर का कुछ भी ना पढ़े, क्योंकि बहुत कम टाइम आप लोग के एग्जाम में बचा हुआ है, इसलिए जितना हो सके उतना अपने सिलेबस के अकॉर्डिंग पढ़ाई कीजिए। साथ ही रटने के बजाय जितना हो सके आप लोग को अभी समझने पे ध्यान देना है। जितने अच्छे तरीके से आप लोग क्वेश्चंस को समझ लेंगे उतने अच्छे तरीके से एग्जाम में आंसर को लिख पाएंगे। और साथ ही जब भी आप लोग आंसर को लिखें तो कोशिश क्या कीजिए कि उसमें फिगर ज़रूर दें और साथ ही हेडिंग का भी यूज करें। एक पूरी तरह से पैराग्राफ लिखने का कोई भी मतलब नहीं होता। अगर आप लोग उसमें हेडिंग और फिगर दे देते हैं तो वो आपके एक प्लस पॉइंट का काम करता है। साथ ही अभी जितना हो सके उतना आप लोग बिना देखे फिगर बनाने की प्रैक्टिस कर ले, ताकि एग्जाम के दिन आप लोग को किसी भी तरह की कोई भी दिक्कत ना हो। अगर आप लोग के एग्जाम के जो क्वेश्चन पेपर आते हैं वो आप लोग के नंबर के अकॉर्डिंग ही आप लोग को आंसर देना है। अगर आप लोग का क्वेश्चन पाँच नंबर का है तो कम से कम ढाई से तीन पेज का आप लोग को आंसर लिखना ही होगा। कुछ भी लिखिए लेकिन ढाई से तीन पेज का आपको आंसर लिखना ही होगा। साथ ही एक बात आप लोग को बिल्कुल ध्यान रखना है कि कोई भी क्वेश्चन आपको छोड़ के नहीं आना है। अगर आपको उस क्वेश्चन का आंसर नहीं भी आ रहा है तो दूसरा ही क्वेश्चन का आंसर लिख दीजिए, कुछ भी मिलता जुलता लिख दीजिए, लेकिन कोई भी क्वेश्चन आपको छोड़ के नहीं आना है। और साथ ही एक बात आप लोग बिल्कुल ध्यान रखिएगा कि फर्स्ट इंप्रेशन लास्ट इंप्रेशन, इसलिए आपको वही क्वेश्चन टच करना है जो आप लोग को काफ़ी अच्छे तरीके से आता है। जो क्वेश्चन आप लोग को अच्छे तरीके से आता है उसको बिल्कुल अपने फ्रंट पेज पे लिखिए। अगर आप लोग को आंसर लिखते समय कोई भी गलती हो भी जाता है तो बिल्कुल उसे रफली कट मत कीजिए, बस एक अंडरलाइन करके कट करके आगे का अपना आंसर लिख दे, ताकि ऐसा ना लगे कि आप लोग बहुत अजीब तरीके से जो आंसर है वो दिए हैं, गलत दे रहे हैं। इसका मतलब ये है कि आगे जो आप लोग आंसर लिख रहे हैं वो भी गलत होगा, तो इसलिए एग्जामिनर काफ़ी अच्छे तरीके से फिर आपकी कॉपी को पढ़ने लगते हैं। तो इसलिए अगर कुछ भी गलती हो जाएगा तो बस एक अंडरलाइन करके कट करके आगे का जो अपना आंसर है वो लिखने लगेगा। तो इन बातों को आपको अपने एग्जाम में खास ख्याल रखना है, कोई भी क्वेश्चन आपको नहीं छोड़ना, सिलेबस के अकॉर्डिंग पढ़ाई कीजिए। साथ ही जितने नंबर के क्वेश्चन होते हैं उन क्वेश्चन को आपको अच्छे तरीके से कर लेना है आपकी। और ख़ास तौर पे आपको एग्जाम वाले दिन कुछ बातों का ख्याल रखना है, बिल्कुल भी खुद को निगेटिव मत कीजिएगा, जितना हो सके उतने पॉजिटिव रहिए। जितनी भी आप लोगों ने अभी तक पढ़ाई की है, आप लोग बहुत अच्छे तरीके से अपनी पढ़ाई को कर चुके हैं, बहुत अच्छे तरीके से आप अपने एग्जाम को दे सकते हैं। तो बिल्कुल एग्जाम वाले दिन आपको पॉजिटिव रहना है। एग्जामिनेशन सेंटर पे कम से कम आप लोगों को 20 से 30 मिनट पहले एग्जामिनेशन सेंटर पे पहुँच जाना, उसमें कोई भी गलती मत कीजिए कि आपका एग्जाम स्टार्ट होने वाला और बिल्कुल आप लोग अपने एग्जामिनेशन सेंटर पर पहुँच रहे हैं, तो ऐसी गलती बिल्कुल भी नहीं करना है। कम से कम आधे घंटे पहले आप लोग एग्जामिनेशन सेंटर पे पहुंच जाइएगा, क्योंकि जो एंट्री होती है वो भी मिलने लगेगा और आप लोग के जो एग्जाम होंगे वो भी कोविड नियम का ध्यान रखते हुए करवाया जाएगा। तो इसलिए अपने साथ मास्क सैनिटाइजर आप लोग लेके जा सकते हैं। तो मास्क सैनिटाइजर बिल्कुल आप लोग को लेके जाना है, बिल्कुल कंपलसरी है। साथ ही अगर आप लोग अपने साथ वाटर बॉटल भी लेके जाना चाहते हैं तो भी आप लोग लेके जा सकते हैं। तो इन बातों का आप लोग को ख्याल रखना है। एग्जाम के लिए ऑल द बेस्ट. आप लोग टाइम टेबल को डाउनलोड कर लीजिएगा, बाकी और जो जानकारी आएगी वो आप लोग को टाइम टू टाइम मिलती रहेगा, इसलिए आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को क्लिक कर दें। वीडियो अच्छा लगा हो तो अपने और दोस्तों के साथ भी वीडियो को शेयर करें।